च थ्री हंड्रेड थर्टी सिक्स अक्ष अमृता, जाओ ये से, बट मैं तुम्हें ये से घर जाने को बोला है, न कि तुम्हें अपने आशिक के साथ घूमने को, नील बिना किसी भाव से बोला। तो वही नील की बात सुनकर कांची की आंखें नाम हो गई। आप ये बार बार कहना बंद करो, हम दो बस अच्छे बेस्ट फ्रेंड है, कांची रोते हुए बोली। कांची की बात सुनकर नील पलटकर कांची को पकड़कर वॉल से लागा दिया। उसके हाथ कांची के आर्म्स पर केस हुए थे, जिससे कांची को दर्द भी हो रहा था। अच्छा तो तुम दोनों बस बेस्ट फ्रेंड हो, कोई बेस्ट फ्रेंड होटल में रूम बुक करता है क्या अपने लिए? और कोई बेस्ट फ्रेंड इतना क्लोज होता है क्या? जिस तरह से तुम दोनों रहते हो ना, देखकर सब पता चलता है। आज के बाद से तुम उससे बात नहीं करोगी और न ही उससे मिलोगी, नील गुस्से से गरजते हुए बोला। वही नील की बात सुनकर कांची हैरानी से बस उसे देखते रह गई। ये आप क्या कह रहे हैं? हमने रूम, क्या आप मेरे पीछे जासूसी करवा रहे हैं? कांची रोते हुए गुस्से से बोली। वो तो तुम्हें इस बात का बुरा लग रहा है, ये बात मुझे कैसे पता चल गई? बट बेबी मैं कोई जासूसी नहीं करवा रहा हूँ। जिस दिन तुम दोनों होटल में गए थे उसी दिन मैं एक प्रेजेंट को चेक करने के लिए गया था और गलती से तुम दोनों को भी देख लिया, नील अपनी दांत पिसते हुए बोला। मैं उस होटल में गई जरूर थी, लेकिन उस रूम तक नहीं। हर्ष की गर्लफ्रेंड ने उससे ये सब करने के लिए बोली थी और इन सब में इसका नाम न आए इसलिए हर्ष ने मेरे और अपने नाम का रूम बुक करवाया था, कांची अपनी सफाई देते हुए बोली। तुम्हारी जुबान पर अब उसका नाम नहीं आना चाहिए, you get thought, नील गुस्से से बोला तो कांची दर से अपनी आंखें बंद करके जल्दी से अपना सर हमें हिलाने लगी। नील का गुस्सा देखकर कांची एकदम से डर चुकी थी। तभी नील को कांची की सिसकने की आवाज़ सुनाई देने लगी। नील कस के अपनी आंखें बंद कर फिर खोला और पलट का कांची को अपने गले लगा लिया। I am sorry, मैंने तुम पर गुस्सा किया, लेकिन आज के बाद तुम उसके साथ कहीं नहीं जाओगी, नील कांची का सर से हालते हुए बोला तो कांची का रोना और तेज हो गया। अभी तक मुझ पर किसी ने इस तरह से नहीं चिल्लाया था, आप बहुत गंदे हो, मुझे आपसे बात नहीं करनी है, कांची अटक कर बोली। रिलैक्स जान, बस हो गया ना, ठीक है अब मैं तुम पर गुस्सा नहीं करूंगा, अब चुप हो जाओ, नील कांची को चुप कराते हुए बोला। लेकिन कांची थी कि चुप होने का नाम ही नहीं ले रही थी। आज पहली बार उसे किसी ने इस तरह से डांटा था। कांची एक प्रिंसेस की तरह पाली बड़ी थी। नील जब देखा कांची चुप नहीं हो रही है तो उससे अलग हुआ और उसके होठ पर अपने होठ रखकर किस करने लगा। दूसरी तरफ मल्होत्रा इंडस्ट्री, अक्ष अपने केबिन में बैठा था। उसकी उंगली लगातार लैपटॉप पर चली जा रही थी। तभी बिना नोक किए इसके केबिन का डोर ओपन हुआ। तुम्हें कितनी बार बोला गया है, बिना नोक किए तुम्हें नहीं आना है, अक्ष बिना देखे बोला।
और मैं भी तुझे कितनी बार बोल चुका हूँ ये सब के लिए है, मेरे लिए नहीं, निखिल आगे वाली चेयर पर बैठते हुए बोला। निखिल के कहने पर अक्ष बस एक नज़र उठाकर उसे देखा और फिर अपने काम पर लग गया। अब बोलेगा भी क्यों बुलाया है या फिर बस यस घूरते रहना है, निखिल चिढ़कर बोला। काल कहाँ गए थे रात को? अक्ष बिना बात को घुमाए बोला, अपना काम करते हुए बोला। क्यों तुम्हारे जासूस ने अभी तक कोई खबर नहीं दिए क्या? निखिल अपना दांत दिखाते हुए बोला। तारांकन, दांत दिखाना बंद करो और जितना बोला है वो बताओ, अक्ष काम करते हुए बोला। पहले तो ना ये अमी के सौतन को बंद कर, मैं तुझसे बात कर रहा हूँ और तू है कि लगातार बस इस सौतन को खुश करने में लगा हुआ है, निखिल चिढ़कर अक्ष का लैपटॉप बंद करते हुए बोला। अक्ष उसे घूर कर देखा, मैंने तुमसे कुछ पूछा, बताओ कहाँ गए थे कल? अक्ष घूरते हुए बोला। हाँ हाँ बता रहा हूँ न, इतना गुस्सा क्यों कर रहा है? निखिल बोला। फिर एक गहरी सांस छोड़कर बोला, उससे नाटक करते करते मुझे कब उसे प्यार हो गया मुझे नहीं पता चला, लेकिन अक्षा अब मैं उसके बिना नहीं जी सकता। प्लीज़, मैंने तुझसे कभी कुछ नहीं मांगा, आज माँगता हुआ, प्लीज़ मेरे बन्नी को दे दे मुझे, इन सब में उसकी कोई गलती नहीं है, जो कुछ भी हुआ सब उसके। निखिल बोलते हुए चुप हो गया, लेकिन उसके आंखों में निकिता के लिए प्यार साफ देखा जा सकता था। अक्ष एक तक उसे ही देख रहा था। शादी करना चाहते हो उससे? अक्ष अचानक से बोला। तो निखिल अपना सर उठाकर उसे देखने लगा, फिर अपना सर हिलाते हुए बोला, हाँ मैं उससे शादी करना चाहता हूँ, लेकिन उसे लगता है मैं अभी भी उससे नाटक कर रहा हूँ, मुझे उसका विश्वास जीतना है पहले। निखिल खुश होते हुए बोला। ठीक है, लेकिन अभी उसके तक ये खबर नहीं पहुंचानी चाहिए, अक्ष निखिल को वार्न करते हुए बोला। ठीक है, and thank you thank you so much, Nikhil अपने चेयर से उठकर अक्ष के गाल पर किस करते हुए बोला। तभी उसके केबिन का डोर ओपन हुआ, दोनों डोर की तरफ देखे, फिर अपने पोजीशन को अचानक से दोनों की आंखें हैरानी से बड़ी हो। च थ्री हंड्रेड थर्टी सेवन अक्ष अमृता। ठीक है, and thank you thank you so much, Nikhil अपने चेयर से उठकर अक्ष के गाल पर किस करते हुए बोला। तभी उसके केबिन का डोर ओपन हुआ, दोनों डोर की तरफ देखे, फिर अपने पोजीशन को अचानक से दोनों की आंखें हैरानी से बड़ी हो। डोर पर रिया खड़ी थी जो जो दोनों को देखकर अजीब सा मुंह बना रही थी। अक्ष का फेस इमोशनल लेस हो गया था। मिस चौहान, क्या अब आप इतना भी नहीं पता है किसी के केबिन में जाने से पहले नॉक करते हैं? अक्ष रिया को घूरते हुए बोला।
अक्ष के बोलने पर रिया टेढ़ा सा मुंह बनाए और अंडर आते हुए बोली, मुझे तो पता है किंतु मुझे लगाता है ये कुछ और ही चल रहा है। क्या अभी जो तुम दोनों कर रहे थे उस बातें में अमृता को पता है? रिया बोली तो निखिल की आंखें हैरानी से बड़ी हो। माइंड योर लैंग्वेज, हम दोनों ये भी क्या कर रहे थे जो आप इस तरह से बात कर रही है? निखिल भड़कते हुए बोला। जस्ट शट अप, मैं तुमसे बात नहीं कर रही हूँ। रीता निखिल की तरफ देखते हुए बाई टू अक्ष की मुट्ठी कस गई। आपको कुछ काम था मिस चौहान, वरना मुझे बहुत काम है, आप ये से जा सकती है। अक्ष डोर की तरफ इशारा करते हुए बोला। अक्ष तुम ये इस कैसे मुझसे बात कर सकते हो, मैं तो यहाँ तुमसे एक प्रोजेक्ट के सिलसिले में बात करने आई थी। रिया बेचारी सा शकल बना कर बोली। शकल तो देखो कैसे बना रही है, देसे इससे बड़ा मासूम इस दुनिया में कोई है ही नहीं, लेकिन हम तो जानते हैं इससे बड़ा नागिन इस पूरी दुनिया में को नहीं है। निखिल रिया को देखते हुए बड़बड़ाया जो सिर्फ एक क्षण पाया रिया उसे घूरने लगी। तुमने कुछ कहा क्या? रीता निखिल की तरफ देखते हुए बोली। ना ना, मैं कैसे आपको कुछ बोल सकता हूँ, निखिल अपना दांत दिखाते हुए बोला। निखिल की बात सुनकर रीता उसे घूर के देखा, फिर अक्ष को देखते हुए बोली, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। सो रीता निखिल की तरफ इशारा करते हुए बोली तो निखिल केबिन से जाने लगा। एक मिनट रुको, अक्ष निखिल को रोकते हुए बोला तो निखिल पलटकर अक्ष को देखा। अक्ष उसे अपने पास आने का इशारा किया। रिया की मुट्ठी कस गई। बैठो, मुझे अभी तुमसे कुछ काम है, अक्ष बोला तो निखिल के फेस पर गहरी स्माइल आ गई। निखिल जाके सोफे पर बैठकर मैगजीन उठाकर पढ़ने लगा। मैं बोली मुँह आपसे अकेली बात करनी है, रोता एक बार फिर से बोली। आपका जो भी बातें करनी है आप कर सकती है, मैं सुन रहा हूँ मिस चौहान, अक्ष लैपटॉप ओपन करते हुए बोला। रीता को अब अपनी इंसल्ट फील हो रहा था। रीता अक्ष के आगे वाले चेयर पर बैठ गई। अभी अंकल की तबीयत कैसी है? रीता बोली तो अक्ष बिना उसे देखे बोला, क्यों अभी तक आप आए, जासूसों ने खबर नहीं दिए क्या? अक्ष सीधे से बोला तो अक्ष की बात सुनकर रीता घबरा गई। ये क्या बोल रहे हो तुम, तुम किस जासूस की बात कर रहे हो? रोता अपनी घबराहट छुपाते हुई बोली। वैसे एसी में भी आपको इतने पसीने क्यों आ रहे हैं मिस चौहान? अक्ष रीता की तरफ देखते हुए बोला। इसके फेस पर हल्की डेविल स्माइल थी। न ना नहीं तो वो मुझे प्यास लग रखी है सैयद, इसलिए। रीता जल्दी से पानी का ग्लास उठाते हुए बोली और एक ही सांस में सरा पानी पी गई।
सो आपकी बातें खत्म हो गई हो तो मुझे एक मीटिंग जाना है, तो क्या आपको कुछ और काम था ये जाओ, अक्ष लैपटॉप बंद करते हुए बोला। या श्यो, मुझे भी अभी कुछ काम याद आ गया है, मैं भी अभी निकलती हूँ, हम बाद में मिलते हैं, रिया जल्दी से चेयर से उठते हुई बोली। रिया को इतने हड़बड़ी में देखकर निखिल की हंसी छूट गई, वही अक्ष के फेस पर स्माइल और लंबी हो गई। लेकिन मिस चौहान, अभी मेरे पास थोड़ा सा वक्त है, आप चाहे तो आप जिस बातें में बात करने आई थी वो कर सकते हैं, अक्ष वॉच की तरफ देखते हुए बोला। थैंक यू अक्ष, बट मैं कल आपसे आके बात कर लूँगी, जब हमारे बीच कोई कबाब में हड्डी नहीं होगा। लास्ट लाइन रीता धीरे से बोली, लेकिन फिर भी निखिल दिन लिया और उसे बुरी तरह से घूरने लगा, लेकिन रीता बिना उस पर ध्यान दिए अक्ष को सी यू बोलकर केविन से जल्दी से निकल गई। तुम्हें क्या लगता है यहाँ पर आने का इसका मकसद क्या था? निखिल अक्ष के पास आते हुए बोला। पहले तो तू मुझे से दूर होके ही बात करना, अक्ष निखिल को घूरते हुए बोला। ओ तू ज़्यादा उस मत था, मुझे तुझ में कोई इंटरेस्ट नहीं है, मुँह लड़कियों में ही इंटरेस्ट है। फिर थोड़ा सा रुक कर, वैसे तेरी भी बॉडी कुछ काम नहीं है, मुझे तो खुद कभी कभी खाने का मन कर देता है, निखिल नोटी वे में बोला तो अक्ष उसे घूर कर देखा, ये ठरकी पान ना तू उसके पास करना, मेरे पास नहीं, मुझे मेरे वाइफी में ही इंटरेस्ट है, उसे के सिवा मोहे कोई नहीं चाहिए, अक्ष निखिल को घूरते हुए बोला। बस बस रहने दे, अब तेरा वाइफी पुरान आज सुनने के मूड में नहीं हूँ मैं, निखिल बोला तो अक्ष उसे घूर कर देखने लगा। निखिल अपना दांत दिखाकर बोला, वो तो मैं मजाक में कह दिया, तू कहाँ ज़्यादा बोलता है, अभी चल तुझे मीटिंग के लिए लेट नहीं हो रहा गई, निखिल बोला। तभी एक बार फिर से केविन का डोर नॉक हुआ। अक्ष अमृता, निखिल अपना दांत दिखाकर बोला, वो तो मैं मजाक में कह दिया, तू कहाँ ज़्यादा बोलता है, अभी चल तुझे मीटिंग के लिए लेट नहीं हो रहा गई, निखिल बोला। तभी एक बार फिर से केविन का डोर नॉक हुआ। अक्ष एक नज़र निखिल को घूर कर कमिंग बोला तो राहुल अंदर आया। बॉस टाइम हो गया है, राहुल बोला तो अक्ष पीछे चेयर से अपना कोट उठाकर केविन से निकल गया। उसके जाते ही निखिल अजब सा मुंह बनाया और उसके पीछे वो भी निकल गया। शाम का वक्त, अम्बिला अक्ष को छोड़कर इस वक्त सब डाइनिंग टेबल पर बैठे हुए थे। अमृता अक्षित को खाना खिला रही थी, तभी ओम सबको देखते हुए बोला, मुझे आप सबको कुछ बताना है। ओम बोला तो सब ओम की तरफ देखने लगे और अदा को जिसके हाथ से स्पून छूटकर प्लेट में गिर चुका था। हाँ बोलो क्या बात है ओम, जो तुम बोलने से पहले इतना सोच रहे हो, निखिल बोला तो ओम एक गहरी सांस लिया और बीना अदा की तरफ देखे बोला, मुझे एक मंथ के लिए असम जाना पड़ेगा, अगला एल्बम मेरा वही लॉन्च होने वाला है। ओम बोला तो सबके फेस पर खुशी साफ देखी जा सकती थी, लेकिन अदा को तो डे से उसके गले से खाना ही नहीं उतार रहा था। मेरा हो गया, अदा बोली और चेयर से उठ गई। लेकिन अदा तुमने तो अभी तक कुछ खाया ही नहीं है, अमृता बोली, लेकिन अदा तब तक बिना उसकी बात सुने ऊपर चली गई। इसे क्या हो गया, इसका मूड इतना खराब क्यों हो गया, अदा अमृता बोली तो निखिल ओम की तरफ देखने लगा जो चुपचाप धीरे धीरे अपना डिनर कर रहा था। चाचू तो क्या मैं भी आपके साथ वह चल सकता हूँ, अक्षित खाते हुए बोला। येस मेरे क्यूटी पाए, आप भी चल सकते हो मेरे साथ, ओम अक्षित को देखते हुए बोला। तो अक्षित खुश हो गया, लेकिन मेरे शेर क्या आप मम्मा के बिना रह पाओगे वहाँ चाचू के साथ, निखिल अक्षित को देखते हुए बोला तो अक्षित पहले उसे घूर कर देखा, फिर अमृता को पकड़ते हुए बोला, नहीं नहीं मैं अपने मम्मा को छोड़ कर कहीं नहीं जाऊंगा, अक्षित बोला तो सबके फेस पर अपने आप ही स्माइल आ गई। थोड़ी देर में सब डिनर करके अपने अपने रूम में चले गए, लेकिन अक्ष अभी तक ऑफिस से नहीं आया था। अमृता ने अभी तक डिनर नहीं किया था। अमृता अदा के लिए प्लेट में खाना निकल रही थी और ओम अक्षित के साथ हॉल में मस्ती कर रहा था, जो कि बस दिखावे के। तभी बाहर से अक्ष अंदर आते हुए दिखा। हेलो भाई, ओम अक्ष को देखते हुए बोला तो अक्षित का मुंह बन गया। कैसी चल रही है प्रैक्टिस एल्बम की, अक्ष अक्षित को अपने गोद में उठाकर ओम से पूछा। तो ओम अपना सर हिलाते हुए बोला, सब अच्छा चल रहा है भाई, ओम बोला। मैंने कितनी बार बोला है आपको यहाँ पर आप किसी मत किया कालो, यहाँ सिर्फ मेरी मम्मा कर सकती है, अक्षित अपने होठों पूछते हुए बोला, क्योंकि अक्ष उसके लिप्स पर किस किया था। अक्ष उसे घूर कर देखा और जैसे ही दोबारा किस करने को हुआ कि अमृता किचन से प्लेट लाते हुए बोली, आप आ गए, जाए फ्रेश हो जाए, तब तक मैं आपका डिनर लगाती हूँ, अमृता अक्ष को देखते हुए बोली। वो सब तो ठीक है, अब तो तुम ये डिनर कहाँ ले जा रही हो, किसके लिए, अक्ष अमृता के हाथ में प्लेट को देखते हुए बोला। वो अदा ने आज डिनर बहुत कम किया था, उसके लिए ले जा रही हूँ, मैं उसे खिला कर आती हूँ, तब तक आप फ्रेश हो के आ जाओ, अमृता बोली और जैसे ही जाने को हुई। ओम उसे रोकते हुए बोला, भाभी आप ये प्लेट मुझे दे दो, मैं और मेरा क्यूटी पाई अदा को खिला कर आते हैं, तब तक आप और भाई डिनर कर लो, ओम बोला तो अमृता उसकी तरफ देखने लगी।
हाँ मुझे उठा लो, मैं अपने आदू को डिनर खिला कल आता हूँ, तब तक आप डिनर कर लो मम्मा, अक्षित अक्ष के बाहों से सरकते हुए बोला और जल्दी से अमृता के पास जाकर उसके हाथ से प्लेट ले लिया। उसे तो बस अक्ष से दूर जाना था, जो अब मौका मिल चुका था तो वो ये मौका छोड़ सकता था। भाभी आप डिनर कर लो, तब तब तक हम अदा को खिला कर आते हैं, ओम बोला और बीना अमृता की बात सुने अदा के रूम की तरफ चला गया। हाँ तो ये बताओ तुमने डिनर क्यों नहीं किया, आज तो तुम्हें एनर्जी की जरूरत भी पड़ने वाली है ना, अक्ष अमृता के कमर को पकड़कर अपने आप से सताते हुए बोला। तारांकन, क्या कर रहे हो, ये आपका बेडरूम नहीं है, कोई देखेगा तो क्या कहेगा, अमृता अक्ष को दूर करते हुए बोली। मुझे फर्क नहीं पड़ता, जिसको जो सोचना है सोचे, अक्ष बोला और अमृता को और क्लोज कर लिया। शर्म कर, ये तेरा बेडरूम नहीं है जो तू कहीं भी शुरू हो जाता है, निखिल सीढ़ियों से आते हुए बोला। मुझे शर्म नहीं है तो तू अपनी आंखें बंद कर ले, तुझे अगर इतनी ही शर्म आ रही है तो, अक्ष बीना निखिल को देखे बोला तो तो निखिल उसे घूर कर देखने लगा, लेकिन अक्ष का ध्यान से कहीं और ही था। क्या कर रहे हो, छोड़ो मुझे, अमृता अपने दांत पिसते हुए बोली। तू नहीं सुधरेगा, निखिल अपना सर हिलाते हुए बोला और चुपचाप बिला से बाहर चला गया। थोड़ी देर में पहुंचकर तू भी यही करने वाला है, अक्ष बोला तो निखिल वहां से चुपचाप खिसकना ही सही समझा। च थ्री हंड्रेड थर्टी नाइन अक्ष अमृता, तू नहीं सुधरेगा, निखिल अपना सर हिलाते हुए बोला और चुपचाप विला से बाहर चला गया। थोड़ी देर में पहुंचकर तू भी यही करने वाला है, अक्ष बोला तो निखिल वहां से चुपचाप वहां से जाना ही सही समझा। हाँ तो वाइफी तुम क्या बोल रही थी, मुझे शर्म नहीं आती। अरे भाई मैं अपने बीबी से प्यार कर रहा हूँ, किसी और से थोड़ी न, जो तुम ये बोल रही हो, अक्ष बोला तो अमृता उसे घूर कर देखी। बीवी हूँ तो क्या किसी के सामने कुछ भी करेंगे, आपको शर्म नहीं आती लेकिन मुझे तो आती है, अमृता अक्ष को घूरते हुए बोली और खुद से दूर करके बोली, जाओ फ्रेश होके आओ, तब तक मैं डिनर लगाती हूँ, अमृता बोली और किचन की तरफ जाने लगी। मैं रूम में ही डिनर करूँगा, अक्ष बोला और सीधे रूम में चला गया। अदा का रूम। अक्षित और ओम अदा के रूम के पास पहुंचे तो देखे रूम का डोर अंदर से बंद था। ओम झुककर अक्षित के काम में कुछ कहा, फिर सीधे खड़ा हो गया। आदू आदू जल्दी से डोर ओपन करो, जल्दी से, अक्षित ये बात इतना ओवर एक्टिंग करके बोला था जैसे वो किसी मुसीबत में फंसा हो। अक्षित के बोलते हुए अगले पल अदा जल्दी से रूम का डोर ओपन कर दिया। ओम बिना कुछ कहे दोनों अदा को साइड करके रूम के अंदर चले गए। अदा बस अपना मुंह खोले दोनों को देखते रह गई। ये क्या बदतमीजी है अक्षित, अदा गुस्से से बोली। वो एक बार भी ओम की तरफ नहीं देखी थी।
अदा के बोलने पर अक्षित उसके तरफ देखने लगा। आदू वो आप डिनर नहीं किए थे न तो मैं और चाचू ने सोचा आपको डिनर कला दे। अक्षित ये बात बड़ा ही मासूमियत से बोला था। क्या मैंने किसी को कहा मुझे भूख है और किसी को मेरे बारे में सोचने की ज़रूरत नहीं, समझ आए मेरी बात? अब ये प्लेट यहाँ से लेकर जाओ, मुझे नींद आ रही है, अदा बोली और डोर की तरफ दोनों को ईसरा किया। अक्षित के आंखों से आंसू आ गए। अदा अपने गुस्से में ये तक भूल गई वो अभी किससे और क्या बात कर रही है। मैंने कहा न जाओ ये इसे अभी तक क्यों हो ये पर, अदा एक बार फिर से गुस्से से बोली। अदू मुझ पे गुस्सा किया, आप मुझे प्यार नहीं कालते हो, मुझे कोई बात नहीं करनी है आपसे, अक्षित रोते हुए बोला और रूम से भाग गया। अदा को अब समझ आया वो अपने गुस्से में क्या किया, किसी और का गुस्सा अक्षित पर उतार दी। अक्षित के जाने के बाद अदा ओम की तरफ देखी जो उसे ही देख रहा था। ओम चल के उसके पास आया और उसे डोर से साइड करके आदर से बंद कर दिया। ये क्या कर रहे हो, मुझे अकेले रहना है, अदा बोली और जैसे ही डोर फिर से ओपन करने को हुई ओम से अपने गोद में उठाकर बोला, इतना गुस्सा क्यों आ रहा है तुम्हें, किस बात का? ओम सोफे की तरफ ले जाते हुए बोला। मेरा गुस्सा चैम्प पर क्यों उतार रही हो, वो तो इतने प्यार से तुम्हें खाने के लिए पूछने आया था, ओम अदा को लेकर सोफे पर बैठते हुए बोला। तुम्हें मेरी बात समझ एक बार में समझ नहीं आती है क्या? मैंने कहा छोड़ो मुझे और जाओ ये से जहाँ जाना है, अदा गुस्से में अपने आप को छुड़ाते हुए बोली। चुपचाप संत से बैठी रहो वरना, ओम बोला और अपनी बात अधूरी छोड़ दिया। ओम की गुस्से भरी धमकी सुनकर अदा एकदम से हिलना डुलना बंद कर दी। ओम खाने का प्लेट से निवाला तोड़कर उसे खिलाने लगा। दूसरी तरफ अक्ष फ्रेश होकर बाथरूम से निकाला, तभी अक्षित गुस्से से रूम में आके बेड पर मुंह के बल लेट गया। अक्ष को अजीब लगा लेकिन अक्षित की तरफ देखा तो उसे लगा वो सो रहा हा। वो आईने के सामने जाकर अपना बाल बनाने लगा। तभी उसके कान में सिसकाने की आवाज़ पड़ी। आक्षु क्या हुआ बच्चा, तुम रो क्यों रहे हो? अक्ष जल्दी से अक्षित को अपने गोद में उठाते हुए बोला तो देखा अक्षित की आंखें लाल हो गई थी रोने से। क्या हुआ बताओ मुझे, और ये इस कमजोर बच्चों की तरह तुम रो क्यों रहे हो? अक्ष अक्षित के आंसू पूछते हुए बोला। मुझे किसी से बात नहीं कालनी है, मम्मा को चोल कल, अक्षित बोला और अक्ष के गोद से उतरने लगा। तो अक्ष की पकड़ और मजबूत हो गई। क्या कर रहे हो ये तो बता दो, रो क्यों रहे हो? तभी तो हम मिलकर उनका क्लास लगाएंगे, अक्ष बोला और अक्षित संत होकर अक्ष को देखने लगा।
लेकिन मुझे उनकी क्लास नहीं लगानी है ना, मैं उनसे बहुत प्यार करता हूँ, अक्षित बोला तो अक्ष उसे देखने लगा। और मेरे से, अक्ष बोला तो अक्षित उसे देखने लगा। मम्मा कहाँ है, मुझे नींद आ रही है, अक्षित बोला तो अक्ष बेबसी से अपना सर हिला दिया तो अक्ष उसके कंधे पर अपना सर रख लिया। अक्ष उसे लेकर बालकनी में चला गया। मम्मा कहाँ है, वो आ क्यों नहीं रही है, अक्ष एक बार फिर से बोला। वो अभी आपके दादू के पास गई है, आती होगी, अक्ष बोला और उसे लेकर सोफे पर बैठ गया। एक बात पूछूं आपसे, अक्षित अक्ष को देखते हुए बोला तो अक्ष अपना सर हाँ में हिला दिया। आप मुझे और मम्मा को क्यों अकेला छोड़े थे, अक्षित बोला तो अक्ष बिना किसी भाव से उसे देखने लगा। बोलो ना, आपको पता है वो सिद्धू मुझे कितना छीलता था कि टेले पापा तेले से प्यार नहीं करते हैं, इसलिए मुझे और मम्मा को छोड़ कर चले गए हो, अक्षित बोला तो अक्ष की पकड़ उस पर मजबूर हो गई। च थ्री हंड्रेड फोर्टी अक्ष अमृता, एक फ़ोन कॉल। बोलो ना, आपको पता है वो सिद्धू मुझे कितना छीलता था कि टेले पापा तेले से प्यार नहीं करते हैं, इसलिए मुझे और मम्मा को छोड़ कर चले गए हो, अक्षित बोला तो अक्ष की पकड़ उस पर मजबूर हो गई। अक्षित के बोलने पर अक्ष उसे एक तक देखने लगा। अक्ष दो मिनट चुप रहने के बाद उससे बोला, तो आप इन सबको क्या जवाब देते थे? अक्ष बोला तो अक्षित एकदम से उठ गया और फूल जोड़ में बोला, मैं उनका सीधे मुंह तोड़ देता था, फिर मुझे मम्मा से डांट पलटी थी तो आदू मुझ मम्मा से बचाती थी। अक्षित ये सब बोलते हुए अक्षित इतना क्यूट लग रहा था कि अक्ष अपने आप को रोक नहीं पाया और अक्षित के होठ को कस के चूम लिया। अक्ष के येस करने पर अक्षित उसे घूर कर देखने लगा। अक्ष उसके नज़र को इग्नोर करके उसे उठाकर रूम में लाते हुए बोला, आपकी मम्मा आती होगी तब तक चलो मैं आपके कपड़े चेंज करा देता हूँ। अक्ष बोला कर अक्षित को लेकर बाथरूम में घुस गई। कुछ देर बाद अक्ष बाथरूम से निकाला तो देखा अमृता डिनर लगा रही थी। थैंक गॉड वाइफी तुम आ गई, अक्ष गहरी सांस लेकर बोला तो अमृता उसके तरफ देखने लगी। क्या हुआ, आप इसे क्यों बोल रहे हो? अमृता अपनी एक आईब्रो उठाकर बोली। अक्ष अमृता के बात का जवाब देता उससे पहले अक्षित दौड़कर अमृता के पैर पर लिपट कर बोला, मम्मा मुझे नींद आ रही है। अक्षित बोला तो अमृता उसके सर पर हाथ रखकर अक्ष की तरफ देखने लगी तो अक्ष अपना कंधा उचाका कर मोबाइल लेकर बालकनी की तरफ चला गया। अक्ष के जाने के बाद अमृता अक्षित के अपने गोद में उठाकर बेड पर ले आए और उसे बेड पर लिटाकर उसके सर पर हाथ फेरते हुए बोली, क्या हुआ है बेटू को, मासी ने कुछ कहा क्या? अमृता पूछी तो अक्षित अमृता को और कस के पकड़ कर बोला, मम्मा मुझे सोना है। अक्षित बोला तो अमृता कुछ नहीं बोली और उसके सर पर किस करके उसके बाल में धीरे धीरे अपना हाथ चलाने लगी।
कुछ देर बाद अक्ष कॉल कट करके अंदर आया और अमृता को देखकर बोला, सो गया क्या? अक्ष के पूछने पर अमृता उसकी तरफ देखकर अपनी पलकें झपका दी तो अक्ष जले सोफे पर बैठकर अमृता को देखने लगा। अमृता उसकी नज़र खुद पर महसूस करके उसकी तरफ देखने लगी। क्या हुआ, आप डिनर करो ना, अमृता बोली तो अक्ष उसे घूर कर देखने लगा। घूर क्या रहे हो, अब मेरे हाथ से खाना है क्या, आप करो मैं आती हूँ, अमृता बोली तो अक्ष उसे और बुरी तरीके से घूरने लगा। अक्ष के घूरने पर अमृता धीरे से अक्षित को साइड करके बेड से उठ गई। आपके हाथ में चोट लगी है क्या, को आप मेरे आने का वेट कर रहे हो, चुपचाप डिनर करो ना, बोलते हुए अमृता अक्ष के पास जाके बैठ गई। अमृता बोली तो अक्ष जैसे ही उसे जवाब देने को हुआ कि एक बार फिर से उसका मोबाइल बजा। अक्ष एक नज़र मोबाइल को देखकर ऑफ करके उसे साइड में रख कर बोला, तुमने डिनर किया? अक्ष के इतना बोलते कि अमृता उसे खुन्नस से घूरने लगी। हाँ मैं कर चुकी हूँ, आप भी करके दो जय मैं सोने जा रही हूँ, बोलते हुए अमृता सोफे से उठ गई। अमृता को उठाते देख अक्ष उसके हाथ को पकड़कर अपने लेप पर बिठा लिया। तो मुझे खिलाओ, मुझे भूख लगाई है, उसके बाद सोने चली जाना, बोलते हुए अक्ष के फेस पर स्माइल थी जो अमृता को देखने से पहले ही छुपा भी लिया। हाँ तो खाओ न, मैं कहाँ मना कर रही हूँ, तुम्हारे हाथ में घून थोड़ी ना लगा है, खुद खा लो, अमृता बोली और फिर से उसके गोद से उठाने लगी। अक्ष अमृता पर अपनी पकड़ मजबूत करते हुए उसके पेट पर अपना हाथ धीरे धीरे चलाते हुए बोला, लेकिन वाइफी मेरा पेट सिर्फ खाने से नहीं भरने वाला, मेरा पेट भरने के लिए तुम्हें ही मेरा हेल्प करना होगा, अक्ष बोला तो अमृता उसे घूरते लगी। खाना खाओ और चुपचाप सो जाओ, बोलते हुए अमृता रोटी तोड़कर अक्ष को खिला दी। वैसे वाइफी मुझे अकेले खाने में मजा नहीं आ रहा है, तुम भी मेरे साथ खाओ, अक्ष बोला और खुद रोटी तोड़कर अमृता के मुंह के पास लेकर गया। मैं खा चुकी हूँ, मुझे भूख नहीं है, और अब तो खिला भी रही हूँ ना, फिर आपको क्या दिक्कत जा रही है, अमृता अपना मुंह फेर कर बोली। आउच! अमृता के मुंह से अचानक निकाला क्योंकि अक्ष उसके पेट को अपने मुष्ठि में भर लिया था। अभी भी नहीं भूख है, अक्ष अमृता की तरफ देखते हुए बोला जो उसे बुरी तरह से घूर रही थी। अक्ष उसे देखते हुए अपने होंठ कटकर बोला, वाइफी ये मत देखो नहीं तो दिक्कत तुम्हें ही होगी, अक्ष बोला। तभी अमृता नीचे कुछ फील हुआ जिसे महसूस करके अमृता के गाल गुलाबी होने लगी और वो तुरंत अक्ष से अपनी नज़र फेर ली।
अक्ष के फेस पर स्माइल तैर गई। वो निवाला बनाकर अमृता के मुंह के पास लाया तो इस बार अमृता तुरंत अपना मुंह खोल दी। इसी तरह दोनों एक दूसरे को खिलाते हुए अपना डिनर कंप्लीट करते हैं। दोनों का डिनर कंप्लीट हुआ तो अमृता अक्ष के गोद से उठकर सारे बर्तन लेके नीचे जाने लगी। अक्ष एक नज़र अमृता को देखा कर अपना मोबाइल लेके बोलो बालकनी की तरफ चला गया। कुछ देर बाद अमृता रूम में आए और अपनी नज़र चारों तरफ घुमा कर देखा तो अक्ष अपनी पीठ करके बोलोकनी में किसी से बातें कर रहा था। अमृता अपनी कदम उसकी तरफ बढ़ा दी। आज के लिए बस इतना ही। एंड गाइस, आज से आप लोगों को डेली चैप्टर मिलेगा, लेकिन प्लीज़ आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा स्टोरी को शेयर करो। ग्यारह लाइक्स, फोर कमेंट्स, टू शेयर्स।